हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ इंस्टेंट बनने वाली ये मिठाई और इसे कोई भी खाएगा ना आपकी तारीफ़ ज़रूर करेगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। घर में रखी हुई चीज़ों से ही ये बन जाएगी आराम से। इसके लिए सबसे पहले एक पैन ले लेंगे और यहाँ पर मैंने आधा कप दूध लिया है, तो आधा कप दूध ही हमें इस रेसिपी के लिए चाहिए और इसको हम हल्का सा गर्म कर लेंगे। तो बहुत ज़्यादा इसको गर्म नहीं करना है, हल्का सा लुकवार्म ही रखना है। लाइक जैसे हम इसमें फिंगर टच करें तो हमारी फिंगर जो है वो आराम से टच हो जाए। तो बस ये हमारा गर्म हो गया है, यानी कि लुकवार्म हो गया है। अब इसमें मैंने यहाँ पर एक तिहाई कप जो है वो गुड़ ले लिया है, गुड़ का पाउडर लिया है। यहाँ पर आप नॉर्मल गुड़ भी ले सकते हैं, अगर आपके पास पाउडर नहीं है तो आप गुड़ का भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो इसको मिक्स कर लेंगे हल्का सा और पाँच से दस मिनट के लिए हम इसको ऐसे ही रख लेंगे और पाँच दस मिनट में ये आराम से घुल जाता है, इसको ज़्यादा घोलने की ज़रूरत नहीं है। तो इसको ढक के रख लिया है यहाँ पर। अब दस मिनट बाद इसको चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये अच्छे से घुल चुका है और इसमें हमें कलर भी अच्छे से आ गया है। तो इस मिठाई के लिए हम कोई भी चीनी का यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पर गुड़ से ही इस मिठाई में कलर आएगा और थोड़ा सा स्वीटनेस भी आएगी। अब यहाँ पर एक कढ़ाई ले लेंगे और कढ़ाई मोटे तले की लेंगे, चाहे तो आप यहाँ पर नॉन स्टिक कढ़ाई का यूज़ करें। अब जो हमने दूध और गुड़ का मिक्सचर तैयार किया था उसको यहाँ पर छान लेंगे। तो अभी हमें गैस की फ्लेम जो है वो ऑफ़ ही रखनी है, यहाँ पर ऑन नहीं करना है। इसके बाद यहाँ पर एक कप मिल्क पाउडर ले लिया है और इसको धीरे धीरे हम इस मिक्सचर में जो है वो ऐड करेंगे। तो पहले यहाँ पर मैं थोड़ा सा पोर्शन इसको ऐड कर रही हूँ इसमें और इसको मिक्स कर लेंगे। इससे इसमें लम्स जो है वो बिल्कुल भी नहीं आएंगे। अगर आप एक साथ पूरा डाल दोगे तो लम्स बनने के चांसेस जो है वो ज़्यादा रहते हैं। तो धीरे धीरे करके मैंने सारा ही मिल्क पाउडर इसमें डाल दिया था और इसको मिक्स कर लिया है अच्छे से। और इसको इतना ज़्यादा हमें मिक्स करना है कि हमारी जो कंसिस्टेंसी होगी बिल्कुल इस तरीके की बननी चाहिए। यहाँ पर अभी गैस की फ्लेम जो है वो ऑफ ही रखनी है, इसे ऑन नहीं करना है जब तक कि इसके लम्स जो है वो अच्छे से हट ना जाए यहाँ पर। तो इसको बहुत ही स्मूथली हमें मिक्स करना है। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए, बिल्कुल रनिंग कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। तो यहाँ पर ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को जो है वो ऑन कर लेंगे। तो इस टाइम पे अब गैस की फ्लेम को ऑन कर लेते हैं और धीरे-धीरे इसको चलाते रहेंगे। तो ये काम हमें जो है कंटिन्यूसली जो है वो चलाते हुए करना है और दो तीन मिनट के बाद ही हमारा जो मिक्सचर है वो गाढ़ा होने लगेगा। इस तरीके से धीरे-धीरे ये गाढ़ा होने लगेगा और जैसे ही ये हल्का सा गाढ़ा हो जाए तो ये नीचे से चिपकने लगेगा। तो इसको चलाते हुए मुझे दो से तीन मिनट हो गए हैं और धीरे-धीरे ये नीचे से तला अपना छोड़ने लग गया है और ये गाढ़ा भी होने लग गया है। इस तरीके से जैसे ये गाढ़ा होने लग जाए बस इस टाइम पे हम ऐड करेंगे इसमें एक चम्मच घी। और जैसे ही इसमें हम घी ऐड करेंगे ये इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि अपना तला जो है ये छोड़ने लगेगा। तो इसको मिक्स कर लेंगे इस तरीके से और मिक्स करते करते आप देख रहे होगे कि ये और गाढ़ा हो गया है और धीरे-धीरे ये इकट्ठा होना स्टार्ट हो गया है। तो अब यहाँ पर बस ये इसको हमें दो से तीन मिनट तक और पकाना है। उसके बाद जो है ये बिल्कुल गाढ़ा हो जाएगा और हमारा पेड़े बनाने के लिए मिक्सचर जो होगा वो बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए इसको इकट्ठा कर लिया है मैंने और एक मिनट मैं बस इसे और पकाऊंगी। और ये देखिए ये इसका पूरा मिक्सचर जो है वो रेडी हो गया है।
इस स्टेज पे हम फ्लेम को ऑफ़ कर लेंगे और यहाँ पर इसको हम एक प्लेट में ठंडा होने के लिए निकाल लेंगे। तो सबसे पहले प्लेट को हम लोग घी से यहाँ पर ग्रीस कर लेंगे। ग्रीस करने के बाद ही हम इसमें अपना मिक्सचर जो है वो डालेंगे, वरना ये प्लेट पे चिपकने लगेगा। तो ये प्लेट को हमने ग्रीस कर लिया है। जो मिक्सचर हमने रेडी करके रखा था वो हम यहाँ पर रख देंगे और इसको ठंडा होने देंगे करीबन पाँच से दस मिनट। और जैसे ही हमारा ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद जो है हम इसके तैयार करेंगे पेड़े। मिक्सचर हमारा यहाँ पर ठंडा हो गया है अब इसके बना लेते हैं हम पेड़े। तो यहाँ पर पहले हमने हाथ में थोड़ा सा घी लगा के हाथों को ग्रीस कर लेंगे। अब मिक्सचर को थोड़ा सा इकट्ठा कर लेते हैं और इकट्ठा करके इसको स्मूथ कर लेंगे बिल्कुल इस तरीके से इकट्ठा करना है इसको और स्मूथ कर लेना है ताकि सब जगह से ये एकदम स्मूथ हो जाए। अब इसके बना लेंगे हम पेड़े। तो आप अपने हिसाब से छोटे बड़े जैसे भी चाहें आप पेड़े बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर जितना हम आटे की लोई लेते हैं उससे थोड़ा सा छोटा मिक्सचर लिया है इसका और इस तरीके से मैं इसको पेड़े की शेप दूंगी। ये देखिए, तो आप यहाँ पर देखो इसमें कितने स्मूथ और कितने अच्छे ये पेड़े बन के रेडी हुए हैं। तो यहाँ पर मैंने इसे सारे पेड़े बना के जो है वो रेडी कर लिए हैं। तो इतने मिक्सचर से करीबन 10 से 12 पेड़े बन के मेरे यहाँ पर तैयार हो गए हैं। तो ये देखिए मैं आपको यहाँ पर कट करके दिखाती हूँ इसका कितना स्मूथ टेक्सचर बना है। ये बहुत ही टेस्टी बने हैं खाने में। आप इसको व्रत में भी खा सकते हैं और भगवान के लिए इसे प्रसाद की तरह भोग में भी आप बना सकते हैं। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी आप मुझे ज़रूर से बताइएगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.